Hello friends, my name is Shreya and you are watching channel study with Shreya. आज की वीडियो में मैं आपको दशमलव भिन्न का जोड़ और दशमलव को हम भिन्न में कैसे बदले, दोनों चीजें सिखाऊंगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहले मैं आपको दशमलव भिन्न का जोड़ सिखाऊंगी, यानी additionofdecimalfraction. तो मान लीजिए मैंने नंबर ले लिया है 1.5 upon 3 plus 2.1 upon 3। तो पहले मैं आपको ये बता दूं, जो ऊपर वाला नंबर होता है उसे हम हिंदी में अंश और इंग्लिश में न्यूमरेटर कहते हैं, और नीचे वाले को हम हिंदी में हर और इंग्लिश में डिनोमिनेटर कहते हैं। तो चलिए इसको सॉल्व करते हैं। जब जो हमारा हर है, डिनोमिनेटर है, जब वो सेम होता है तो हम ऐसे नीचे हर को वही लिख देते हैं, वही सेम हर। फिर उसके बाद हमें ऊपर वाले अंश न्यूमरेटर को प्लस कर देना होगा, यानी 1.5 प्लस 2.1। तो चलिए अब मैं आपको इसको यहाँ पे करके दिखा देती हूँ। जैसे कि 1.5 है प्लस 2.1, तो अब हम इसको ऐड कर देंगे, 5 प्लस 1 6, और डेसिमल पॉइंट के नीचे डेसिमल पॉइंट, और 1 प्लस 2 3, तो यानी इसका आंसर आ गया 3.6। तो फ्रेंड्स, अब हमें ये देखना होगा कि जो हमारा हर है, डिनोमिनेटर है, क्या वो इस नंबर को काट देगा। तो जैसे कि यहाँ पे हर में हमारा पास 3 है और ऊपर 3.6, तो ये कट जाएगा। 3 1 3, फिर जो डेसिमल पॉइंट है वो डेसिमल पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, और 3 2 6, यानी इसका आंसर आया 1.2। तो चलिए अब एक और ऐसा ही हम क्वेश्चन करके देख लेते हैं। तो मान लीजिए नेक्स्ट नंबर है 1.2 upon 15 plus 0.7 upon 15। तो चलिए अब हम इसको सॉल्व करते हैं। जैसे कि जो हमारा डिनोमिनेटर है वो दोनों सेम है, तो हम यहाँ पे 15 ही लिख देंगे, फिर हम ऊपर यानी न्यूमरेटर अंश को जोड़ देंगे, यानी 1.2 प्लस 0.7। तो चलिए अब हम इसको इधर करके देख लेते हैं। 1.2 प्लस 0.7, तो 2 प्लस 7 is equal to 9, decimal point के नीचे डेसिमल पॉइंट, फिर 1 प्लस 0 1, यानी इसका आंसर आ गया 1.9 अपॉन 15। तो फ्रेंड्स ये जो नंबर है ये नहीं कटेगा, तो हम इसको नहीं कटेंगे, यानी ये हो गया हमारा आंसर। तो चलिए अब मैं आपको दशमलव को भिन्न में हम कैसे बदले वो सिखाऊंगी। तो मान लीजिए फ्रेंड्स मैंने नंबर ले लिया है 0.25 और मैं आपको एक बात बता दूं, जो हमारा डेसिमल पॉइंट होता है उसके जो राइट साइड पे नंबर होता है हम उन्हें एक एक प्रोनाउंस करते हैं, यानी 2 5। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हम इसको भिन्न में कैसे बदलेंगे। तो पहले हम हर को लिख लेंगे। जो हमारा डेसिमल पॉइंट है हम उसकी जगह हमें इसको 1 कर देना होता है, और फिर डेसिमल पॉइंट के राइट साइड पे जितने नंबर होते हैं हमें उतने जीरो लगाने होते हैं। जैसे कि यहाँ पे है 1 2, 2 नंबर है तो यहाँ पे 2 0 लग जाएंगे। और फिर ऊपर से ये जो डेसिमल है वो हट जाएगा क्योंकि ये यहाँ पर 1 आ गया था, यानी बचा 25। और फ्रेंड्स ये जो नंबर है 0, तो 0 का कोई मान्य नहीं है, 0 कोई नंबर नहीं होता। अब हमें ये देखना है कि ये कटेगा या नहीं कटेगा, तो ये कट जाएगा। ये हम इसको 25 से काटेंगे, तो 25 1 25 और 25 4 100। यानी अगर आप 0.25 को भिन्न में बदलेंगे तो 1.4 आएगा। तो चलिए अब हम एक और क्वेश्चन इसका करके देखते हैं। तो मान लीजिए अब मैं नंबर ले रही हूं 0.15।
तो अब हम इसको भिन्न में बदलेंगे। तो पहले हम हर लिख लेंगे, यानी डिनोमिनेटर पॉइंट, जो डेसिमल पॉइंट है हम उसकी जगह पे 1 ले लेंगे और यहाँ पे भी दो ही नंबर है 1 2, तो यहाँ पे 2 0 लग जाएंगे और फिर ये ऊपर से डेसिमल हट जाएगा, यानी यहाँ पे 15 बचा। तो अब हमें ये देखना है कि ये कट जाएगा या नहीं कटेगा, तो ये कट जाएगा, ये 5 से कटेगा। 5 3 ज़ा 15 और 5 20 ज़ा 100। तो ये हो गया, ये आ गया हमारा। यानी अगर आप 0.15 को भिन्न में बदलेंगे तो 3/220 आएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और जो मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरी हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। तो मिलते हैं एक नए और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Till then, keep learning, keep practicing and bye bye.